आप देख रहे हैं KSN24 NEWS, पल पल की खबर।
हाथी उत्पात के कारण समस्या बनी हुई है। पिछली रात हाथी के दौड़ाने से इस इलाके में एक ग्रामीण की मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलने के बाद वन विभाग की टीम ने इस इलाके का दौरा किया और लोगों को सतर्कता से रहने की हिदायत दी। इसके बाद भी लोग हाथी के आसपास मौजूदगी दर्ज कराने को लेकर उत्साहित नजर आए। अलग अलग स्तर पर की जाने वाली कोशिशों के बावजूद कोरबा जिले में हाथियों का तांडव थमने का नाम नहीं ले रहा है। जंगली जानवर कभी एक इलाके में तो कभी दूसरे इलाके में पहुंचने के साथ जान माल का नुकसान कर रहे हैं। वर्तमान में हाथियों का समूह पसान परिक्षेत्र के तनेरा में डटा हुआ है। जानकारी के अनुसार हाथियों ने इस इलाके में अनेक किसानों के खेतों में लगी धान की फसल और सब्जी भाजी को चौपट कर दिया। खबर होने पर कुछ लोग हरकत में आए। इस दौरान हाथी के दौड़ाने से भयभीत होकर मायाराम नामक बावन वर्षीय व्यक्ति पेड़ के ठूंठ से जा टकराया। उसकी मौके पर ही मौत हो गई। मामले की जानकारी होने पर ranger S S Tiwari, कोरबा police चौकी के प्रभारी बसंत साहू टीम के साथ यहां पहुंचे। इस दौरान वन कर्मियों ने लाउड स्पीकर के जरिए लोगों को हाथी के आसपास नहीं फटकने की नसीहत दी। फिर भी कई लोग अपील को नजरअंदाज करते हुए नजर आए। यहां बताना जरूरी होगा कि उनको जिले के लगभग सभी वन परिक्षेत्र में हाथियों की आमद आए दिन होती है। इस दौरान उनके द्वारा फसल के अलावा लोगों के दूसरे सामानों को भी नुकसान पहुंचाया जाता है।
अनुरोध कर रहा है, निवेदन कर रहा है, आप लोग अपने अपने जान की खतरा मत लें। आपसे बार बार अनुरोध है, आप यहाँ चले आए।
कोरबा से KSN24 के लिए हेमंत गौतम की रिपोर्ट।